Hello guys, welcome to BFT family official YouTube channel. आज की इस वीडियो में गाइस हम बात करेंगे इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच में जो Final T20 match खेले जाने वाला है कल शाम सात बजे, यानी मैच होगा संडे को शाम सात बजे। वेन्यू गाइस का रहेगा एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु। जिस तरीके से मैंने आपको बताया लास्ट के चार मैचेस की वीडियो भी दी है, तो ये गाइस होगा बेंगलुरु में चिन्नास्वामी स्टेडियम के ऊपर। इस वीडियो में गाइस आपको स्मॉल लीग से लेके ग्रैंड लीग की हर वैल्यू बताई जाएगी, टीम्स भी बताई जाएगी, ग्रैंड लीग में क्या करना है वो भी आपको बताया जाएगा, मेरी खुद की पर्सनल टीम जो है वो भी बताई जाएगी। तो बात करते हैं इस मैच की। सबसे पहले आप देखो दोनों टीमें जब आपस में खेलती हैं तो पाँच बार इंडिया जीता है, चार बार साउथ अफ्रीका जीता है। ये लास्ट मैच की विन मिला के इंडिया एक प्लस में आ चुका था। बात करेगा इस जब दोनों टीम इस साल खेली है अभी तक तीन मैच, तो उनमें देखो average score, lowest score, high score क्या देखने को मिला है। 148, 149 चेस हुआ, 169 का टारगेट दिया, लोएस्ट स्कोर यहाँ से बना था उस टाइम 87 साउथ अफ्रीका की तरफ से। ये लास्ट मैच का सीन था। फिर यहाँ से 211 और 212 चेस हुआ। तो ये गाइस कुछ स्कोर है जो इन तीनों में से आपको कोई एक कल के मैच में देखने को मिल सकता है। बात करते हैं गाइस यहाँ से लास्ट मैच की, तो देखो इंडिया ने टारगेट सेट किया 211 का चार विकेट के नुकसान पर, साउथ अफ्रीका ने हंस के उसको चेस किया 212 तीन विकेट के नुकसान पर। फिर दूसरे मैच में क्या हुआ, इंडिया ने टारगेट सेट किया 148 का छः विकेट के नुकसान पर, साउथ अफ्रीका ने फिर से चेस किया छः विकेट के नुकसान पर, यहाँ से टारगेट पूरा चेस कर लिया। फिर गाइस तीसरे मैच में क्या हुआ, इंडिया ने 179 का टारगेट दिया पाँच विकेट के नुकसान पर, साउथ अफ्रीका 131 पे कोलैप्स हो गया। और लास्ट मैच में भी कुछ सिमिलर था, दस रन कम 169 इंडिया ने दिए थे छः विकेट के नुकसान पर, साउथ अफ्रीका फिर 87 पे यहाँ पर कोलैप्स हो गया। तो ये लास्ट दो मैच से साउथ अफ्रीका कोलैप्स क्यों हो रहा है ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है। हालांकि अपन बात करेंगे जब मैच की तो आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें यहाँ से समझ में आएंगी। जो मैं गाइज़ आपको वैल्यू बताने वाला हूँ इस वीडियो में वो आपको पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगी। लोग आपके 25 से 30 मिनट बर्बाद करेंगे सिंपल सी एडवाइस देने के लिए, लेकिन मैं 10 मिनट में आपको बहुत सारी चीज़ें बता के यहाँ से जाने वाला हूँ। बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की, तो इंडिया का देख लो आप, ईशान किशन, ऋतुराज गायकवाड़, श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत, दिनेश कार्तिक, हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल, भुवी, हर्षल पटेल, चहल, आवेश खान। मुझे नहीं लग रहा है इंडिया को अब कोई चेंज करने की ज़रूरत है। ये दो ऑप्शन आपके पास हैं, लेकिन मुझे नहीं लग रहा है अब आपको कोई चेंज करने की ज़रूरत है, because ये फोर क्या है, यूज़ टू हो चुके हैं और मैं चाहता हूँ इन्हीं का आप इस्तेमाल करें कल के मैच में तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बात करते हैं साउथ अफ्रीका की, तो फोर्थ चेंज इनको करने पड़े थे लास्ट के मैच में। प्लेइंग इलेवन फिर भी अगर हम देखें तो किस तरीके का होगा, क्विंटन डिकॉक देखेंगे, Reeza Hendricks, Temba Bavuma last match में हालांकि नहीं खेले थे रीज़ा हेंड्रिक्स, लेकिन ये इनका प्लेइंग इलेवन होगा। क्विंटन डिकॉक के साथ टेम्बा बाउमा ओपनिंग करेंगे, ड्वेन प्रेटोरियस देखेंगे, फिर रीज़ा हेंड्रिक्स खेलते हैं तो वो देखेंगे, अदरवाइज रेसी देखेंगे। मार्करम का भी कोई स्कोप है नहीं खेलने का, मिलर, स्टब्स का भी कोई रोल है नहीं, क्लासिन देखेंगे अच्छा कर रहे हैं रिसेंटली तीनों ही मैचेस में। पानेल को लास्ट मैच नहीं खिलाया गया था, मेरे हिसाब से पानेल को खिलाना चाहिए कल के मैच में। रबाडा देखेंगे, ये भी लास्ट मैच नहीं खेले थे।
इनकी जगह यहाँ से मार्को जॉनसन खेले थे, केशव महाराज, तबरेज शमसी, एंड्रेट नॉटजे। नॉटजे भी लास्ट मैच में नहीं दिखे थे, इनकी जगह लुंगड़ी निगड़ी आ गए थे। तो ये गाइस इनका प्लेइंग इलेवन होने वाला है। अब इसमें से एक आध दो चेंजेस तो कर सकते हैं, इसलिए मैंने सारे प्लेयर्स का आपको यहाँ पे फॉर्म बता दिया है। इनके पास जो मेन बॉलर्स हैं इनके मार्को निगड़ी। हालांकि गाइस एक बात बताऊं, जो टेम्बा बावुमा इस टीम के कप्तान है साउथ अफ्रीका के, वो किस तरीके से रोटेशन करते हैं अपने बॉलर्स का ये मुझे समझ में नहीं आता है। इसलिए यहाँ से आपको एक मार्को और यहाँ से शमशी और यहाँ से महाराज, ये तीन ऐसे प्लेयर हैं जिनके ओवर कभी भी काट दिए जा सकते हैं। ये बात आप ध्यान रखना, दो ओवर, एक ओवर या तीन ओवर ऐसे करा सकते हैं। बात करते हैं गाइस यहाँ से डेथ ओवर्स की, तो देखो इंडिया की तरफ से आपको हर्षल, आवेश और भुवी दिखेंगे। साउथ अफ्रीका की तरफ से प्रेटोरियस, रवाडा और नॉटजे दिखेंगे। बात करें इस टेलीग्राम चैनल हमारा इस वीडियो के एंड में आपको बता दिया जाएगा किस तरीके से ज्वाइन करना है। लिंक वगैरह मैं देता नहीं हूँ because links जो है काम करती नहीं है, फिर आप लोगों को दिक्कत होती है। बात करें लास्ट मैचेस में विकेट फॉल ऑब्जर्वेशन की, तो जो मैंने नोटिस किया था किस तरीके से विकेट्स गिरते हैं यहाँ से आपको बता दूँ। पहला मैच इंडिया के विकेट देखो किस तरीके से गिरे, छठवें ओवर में पहला विकेट गिरा, फिर बारहवें ओवर में गिरा, फिर सोलहवें ओवर में, फिर उन्नीसवें ओवर में। साउथ अफ्रीका के देखो दूसरे ओवर में गिरा, फिर पाँचवें ओवर में गिरा, फिर आठवें ओवर में गिरा और सीधे यहाँ से उन्नीस ओवर इन्होंने खेला था, तो कोई विकेट नहीं। हालांकि लास्ट जो तीन मैचेस हुए उनमें अच्छा खासा विकेट का फॉल हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो हर दो दो तीन तीन ओवर्स के इंटरवल में यहाँ पर कंसिस्टेंटली हुआ है विकेट फॉल। लास्ट मैच में तो तीन विकेट यहाँ पे तेरह ओवर की दूसरी बॉल पे आया था, चौथी बॉल पे आया था, फिर छठवीं बॉल पे आया था साउथ अफ्रीका का विकेट। तो ये चीज़ आप ध्यान रख लेना, ग्रैंड लीग में काम में आएगी। बात करते हैं लास्ट पाँच मैचेस में हेड टू हेड स्पेशल कौन रहे हैं, तो देखो बिल्कुल रिसेंटली जो इसी साल हैं वो देखो सबसे पहले डी के पचपन किया, निगड़ी ने दो विकेट लिया, नॉटजे ने एक किया, एक विकेट लिया सॉरी, पांड्या ने यहाँ से फोर्टी सिक्स किया, आवेश खान ने चार विकेट लिए, चहल ने दो विकेट लिए, रेसी ने दो किया, डिकॉक ने यहाँ से चौदह किया। इस ये वाला मैच इंडिया जीता था। फिर ये वाला मैच जो साउथ अफ्रीका जीता था उसमें किशन ने सेवेंटी सिक्स किया, अय्यर ने थर्टी सिक्स किया, पानेल ने एक विकेट लिया, प्रेटोरियस ने एक, रेसी ने सेवेंटी फाइव, अक्षर ने एक विकेट, भुवी ने एक विकेट और मिला ने यहाँ से सिक्सटी फोर किया। फिर उसके पहले वाला मैच जो यहाँ से जीता था साउथ अफ्रीका, उसमें श्रेयस अय्यर ने फोर्टी किया था, किशन ने थर्टी फोर किया था, नॉटचे ने दो विकेट निकाले थे, महाराज ने एक विकेट लिया था, क्लासिन ने एट्टी वन, बहुमा ने थर्टी फाइव, भुवी ने चार विकेट, हर्षल ने एक विकेट, यानी काफ़ी पावर पैक्ड परफॉर्मेंस दिखी थी हमें दोनों ही साइड से। बात करें गाइस ये जो पास्ट के मैचेस हैं, एक ये वाला मैच भी था, ये भी आप देख सकते हो। गायकवाड़ ने सत्तावन किया था, रीजा ने तेईस, हर्षल पटेल ने चार विकेट, चहल ने तीन विकेट, प्रेटोरियस ने दो, क्लासिन ने उनतीस, पांड्या ने इकतीस। हार्दिक पांड्या लगभग एक सही परफॉर्मेंस दे रहे हैं कुछ मैचेस से।
और ये जो परफॉर्मेंस था इसमें इंडिया जीता था। तो ये कुछ हेड टू हेड है जब दोनों आपस में खेलते हैं। और इसके पहले जब खेला है तो कल जो प्लेइंग इलेवन में प्लेयर्स होंगे वो जाहिर सी बात है बहुत से ऐसे प्लेयर्स नहीं होंगे प्लेइंग इलेवन में जो जिन प्लेयर्स के अगेंस्ट इन्होंने किया था। लेकिन फिर भी आप देख लो यहाँ से कि हेड टू हेड में इंडिया के अगेंस्ट साउथ अफ्रीका टेम्परामेंट किस तरीके का रहता है। रबाडा तीन विकेट ले चुके हैं पहले, डिकॉक सेवेंटी नाइन कर चुके हैं पहले, रीजा हेंड्रिक्स अट्ठाईस कर चुके हैं, हार्दिक पांड्या एक विकेट ले चुके हैं। उसके पहले बावुमा forty nine, de Kock fifty two, Shamsi एक विकेट, फिर यहाँ से भुवी दो विकेट, पांड्या एक विकेट, फिर यहाँ से रीजा हेंड्रिक्स सत्तर, भुवी पाँच विकेट। अब बात करते हैं guys head to head specials तो अपने हो गए, बात करते हैं इस वेन्यू के ऊपर परफॉर्मेंस की। तो ज़्यादातर प्लेयर्स ने नहीं खेला है और मैं कुछ प्लेयर्स ने जो खेला है तो वो आप परफॉर्मेंस देखो किस तरीके का है। कल जिस वेन्यू पे खेलने वाले हैं ये उस वेन्यू पे किस तरीके का परफॉर्मेंस दिया है पास्ट में। क्विंटन डिकॉक एक मैच में सेवेंटी नाइन रन किए हुए हैं। देखो हार्दिक पांड्या का तीन मैच में इस वेन्यू के ऊपर चालीस रन है और तीन विकेट है, तो एक अच्छा परफॉर्मेंस है कह सकते हैं। रीजा हेंड्रिक्स का इस मैच में इस वेन्यू पे एक मैच में अट्ठाईस रन है। टेम्बा बावुमा ने एक मैच में सत्ताईस रन किए हुए हैं इस वेन्यू के ऊपर। ऋषभ पंत ने तीन मैच में पच्चीस रन किए हैं। जैसा कि अभी ऋषभ पंत स्ट्रगल कर रहे हैं थोड़ा बहुत, कुछ रॉन्ग शॉट्स की वजह से आउट हो जाते हैं और इस वेन्यू के ऊपर भी सेम सिचुएशन है। दिनेश कार्तिक ने इस वेन्यू के ऊपर एक मैच में आठ रन किए, रिसेंट फॉर्म अच्छा है बंदे का। श्रेयस अय्यर ने एक मैच में सिर्फ छः रन किए हैं यहाँ पर। चहल ने दो मैच में छः विकेट निकाले हुए हैं इस वेन्यू पे। अभी तक जितने भी मैचेस हुए हैं चहल का सब वेन्यू पे दबदबा रहा है, पास्ट में भी और रिसेंटली भी उसने अच्छा ही किया है। पहला मैच छोड़ दें तो उसमें मौका ही नहीं दिया था शायद उसको, दूसरा मैच पिटा था वो, लेकिन बाकी के तो अच्छा किया था। रबाडा ने इस वेन्यू के ऊपर एक मैच में तीन विकेट निकाले, काफ़ी शानदार। भुवी ने भी इस मैच इस वेन्यू के ऊपर एक मैच में तीन विकेट निकाले हुए हैं। शमसी ने इस वेन्यू के ऊपर एक मैच में एक विकेट निकाला हुआ है। तो ये गाइस इम्पैक्टफुल वेन्यू परफॉर्मेंस है जो आपके काम में आएगी। यहाँ से बात करते हैं गाइस इम्पैक्टफुल प्लेयर बैटल की जो पास्ट में रहा है, रिसेंटली रहा है इतना मैं नोटिस नहीं करता हूँ क्योंकि प्लेयर बैटल का क्या है आपके दिमाग में बैठ जाता है, इसलिए आप इसको लोग की डिमांड होती है इसलिए मैं एक बार बता देता हूँ। हालांकि इसको दिमाग में नहीं बिठाया करो, अदरवाइज़ आप टीम्स अच्छी नहीं बना पाओगे। यहाँ से देखो जो इम्पैक्टफुल रहा है, जो ज़्यादा बार रहा है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। डेविड मिलर को हार्दिक पांड्या ने चार बार आउट किया अठारह बॉलों में। हालांकि हार्दिक पांड्या अभी बॉलिंग ही नहीं करा रहे तो कोई दिक्कत नहीं है। डीके को रबाडा ने यहाँ से तीन बार आउट किया सत्रह बॉलों में पहले। क्विंटन डिकॉक को चहल ने चार बार आउट किया तेईस बॉल में। गायकवाड़ को रबाडा ने दो बार आउट किया इक्कीस बॉल में। रीजा हेंड्रिक्स को भुवी ने तीन बार आउट किया सत्ताईस बॉल में। तो ये गाइस कुछ इम्पैक्टफुल प्लेयर बैटल है। तो ये गाइस कुछ इम्पैक्टफुल प्लेयर बैटल जो मैंने यहाँ से आपको बताया। बात कर लेते हैं गाइस हमारी टीम्स की। तो यहाँ से आप बात करते हैं गाइस, यहाँ से आप देखो डिफ़ॉल्ट स्मॉल लीग टीम्स आपको यही देखने मिलेगी मैक्सिमम अपोनेंट्स की, और आप भी इससे जा सकते हो। इसमें गाइस क्या होता है, जब कॉमन मैचेस होते हैं तो आपके पास कैप्टन वाइस कैप्टनसी के बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। यहाँ पे क्या है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी के ऑप्शंस आपके पास कौन है और आपको अपने अपोनेंट्स के कौन मिलेंगे। देखो हार्दिक पांड्या मिल सकते हैं लास्ट मैच के बाद, ड्वेन प्रेटोरियस एक डिफ़ॉल्ट कैप्टन वाइस कैप्टन है, ईशान किशन भी एक डिफ़ॉल्ट है, ऋतुराज गायकवाड़ को भी कुछ लोग बना ही देते हैं, श्रेयस अय्यर ऑलमोस्ट आपको मिलने वाला है और डीकॉक भी आपको मिल सकता है। पंत को मुझे लग रहा है कल के मैच में लोग अवॉइड करेंगे, लेकिन पंत आपके लिए ट्रम्प पिक हो सकता है, क्योंकि आवेश खान भी देखो तीन मैच सुपर फ्लॉप किया बंदा, चौथे में चार विकेट निकाले, तो हो सकता है ऋषभ पंत आप रिस्क लेना चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, कल के मैच में काम करके देगा। तो ये गाइस स्मॉल लीग की डिफ़ॉल्ट टीम हो सकती है। यहाँ से गाइस बात करें ग्रैंड लीग के लिए, तो ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन आपके कौन होने चाहिए कल के मैच में। मुझे लग रहा है यहाँ से आप देखो ऋषभ पंत, जैसा आपको लास्ट स्लाइड में बताया ऋषभ पंत के बारे में, क्विंटन डिकॉक इंडिया के अगेंस्ट काफ़ी बार अच्छा किया हुआ है और इंडिया में रह के भी काफ़ी बार अच्छा किया है। आईपीएल में आप सबको पता होगा कितनी अच्छी परफॉर्मेंस देता है, प्लेयर भी अलग लेवल का है, बस ये कुछ रॉन्ग शॉट्स की वजह से आउट हो जाता है कभी कभी, लेकिन ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन। गायकवाड़ एक मैच सुपर फ्लॉप जा रहा है, एक मैच अच्छा कर रहा है, तो अभी तक ऐसे ही है, लास्ट मैच फिर से फ्लॉप हुआ था, तो हो सकता है कल के फाइनल में अच्छा करे। रेसी इंपॉर्टेंट। रीजा हेंड्रिक्स ने अभी तक चार मैचों में अपना क्लास नहीं दिखाया, यानी दो ही बार खेलने को मिला तो भी, तो अगर रीजा हेंड्रिक्स कल के मैच में खेलता है तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है Reeza Hendricks captain vice captaincy की। प्रिटोरियस के पास एडवांटेज क्या है, प्रिटोरियस बॉलिंग भी डाल देता है, बैटिंग भी कर लेता है, तो आपके लिए एक एडवांटेज है। पार्नेल मैं चाहता हूँ खेले, अगर बंदा खेलता है तो कैप्टन वाइस कैप्टनसी ज़रूर देना। देखो कोई भी वेन्यू हो, लेफ्ट आर्म पेसर्स का हमेशा अपर एंड होता है वहाँ पर, तो पार्नेल आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। भुवी का काफ़ी अच्छा स्टैट्स है इसके साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट और वेन्यू पे भी, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट। शमसी एक मैच खेला हुआ है वेन्यू पे, एक्सपीरियंस है। ये दो प्लेयर ऐसे हैं जिन पे आप बैट कर सकते हो, because इन दोनों में से कोई एक होगा जो अपने पूरे ओवर डाल पाएगा, तो इन दोनों में से वो कौन होगा ये आपको देखना है। महाराज बैटिंग भी कर लेता है थोड़ी बहुत, तो देख सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टनसी के मैक्सिमम कोशिश करना इन्हीं में से ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन आप रखो। मेरी टीम की बात करें गाइस स्मॉल लीग की, तो यहाँ से गाइस आप देखो स्मॉल लीग की जो मेरी फाइनल टीम है ऑलमोस्ट ये है, इसमें सिर्फ एक प्लेयर मिसिंग है और वो एक प्लेयर कौन होगा, वो या तो अगर पार्नेल खेलता है तो हंड्रेड परसेंट पार्नेल यहाँ पर मेरी टीम में होगा, अदरवाइज़ यहाँ पर मैं केशव महाराज या शमसी में से कोई एक प्लेयर लेने वाला हूँ। निगड़ी को भी ले सकता हूँ, अगर वो पहले बॉलिंग करेगा तो मैं निगड़ी को ले लूँगा, अदरवाइज़ यहाँ से एक जो प्लेयर है वो मेरा, मेरी टीम ये फाइनल है हंड्रेड परसेंट, एक सौ एक परसेंट फाइनल टीम है, सिर्फ एक प्लेयर का है, तो यहाँ से अगर पार्नेल खेलता है तो मैं उसको लूँगा, अदरवाइज़ यहाँ से मैं महाराज या शमसी में से किसी एक के साथ जाऊंगा, निगड़ी को भी ले सकता हूं। तो ये गाइस मेरी फाइनल टीम है। इसमें मैंने कैप्टन दिया प्रिटोरियस को, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं बंदा। मैं एक बार फिर से बैक करना चाहूँगा रीजा हेंड्रिक्स को, जैसा कि मैंने पहले मैच में किया था, सॉरी सेकंड मैच में। तो मैं चाहता हूँ रीजा हेंड्रिक्स खेले और अच्छा करे विद द बैट. तो ये गाइस मेरी फाइनल टीम हो गई। अभी तक तीनों ही मैचेस में मैंने इन्हीं दोनों को लिया हुआ है और यही काम करके दिए। हर्षल पटेल को मैं लेता नहीं हूँ टीम में, कभी नहीं लेता, बहुत ही रेयर चांसेस है हर्षल पटेल को ले लूँ तो ले लूँ। और ईशान किशन को भी मैं अपनी टीम में नहीं रखता। तो ये गाइस मेरी टीम है, काफ़ी ओवररेटेड प्लेयर है। जिस दिन मैं ले लूँगा मुझे पता है कितनी जल्दी आउट होके जाएंगे। तो ये गाइस अभी के लिए मेरी फाइनल टीम है। यहाँ से गाइस आपको बता देता हूँ मैं आप टीम्स के लिए और टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए क्या करना है। गाइस आपको करना क्या है, टेलीग्राम पर जाना है, सर्च करना है at the rate best fantasy tips T I P double S. ये गाइस हमारा टेलीग्राम चैनल है, आपको मिल जाएगा, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। अगर गाइस आपको चाहिए स्मॉल लीग की टीम्स, आईपीएल हो गए, फेयर ब्रेक हो गए, आयरलैंड ओडीटी भी चालू हो गया आज से। अगर आपको स्मॉल लीग्स की टीम चाहिए हमारी तो आप हमें at the rate B F T family पर एक मैसेज कर सकते हो। हम एक छोटा सा सर्विस चार्ज लेते हैं और हमारे काफ़ी सारे मेंबर्स हैं जिनको हम डेली अच्छे से अच्छा काम देते हैं। उसमें गाइस हम एक्सचेंज ट्वेंटी टू के प्रॉफिटेबल पिक्स भी देते हैं, क्रिक क्वाड्रो के पिक्स भी देते हैं और कुबेरा डुओ के भी गाइस हम पिक्स देना शुरू करने वाले हैं। प्लस स्मॉल लीग टीम जो होती है वो हमारी मेन होती है। हम कभी ग्रैंड लीग के नाम पर लोगों को लूटते नहीं है कि भाई हम ग्रैंड लीग आपको जिता के देंगे। ग्रैंड लीग आपको कोई नहीं जिता सकता, अगर कोई कहता है तो गाइस वो फ्रॉड है, उसको पैसे आपको देने की ज़रूरत नहीं है। तो हम काम करते हैं स्मॉल लीग का, जहां पर आप डेली प्रॉफिट निकाल सकते हो और आपको इन्वेस्टमेंट से लेके हर चीज़ यहाँ पर बताई जाती है। तो अगर आपको टीम्स चाहिए या कोई पर्सनल एडवाइस चाहिए तो मुझे at the rate B F T family के ऊपर मैसेज कर सकते हो।